नमस्कार साथियों, मैं हूं Acharya Ravi Kumar Sardana, Vastu consultant, tarot card reader, palmist and reiki healer, और आप मेरे को सुन रहे हैं साप्ताहिक राशिफल में, जो कि है 6 नवंबर से 12 नवंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लेते हैं Aries मेष राशि वालों के लिए, जिनका जन्म 21 मार्च से 20 अप्रैल के बीच में हुआ, और आपके लिए कार्ड निकले हैं wheel of fortune, justice and four of swords. तो सबसे पहले बात करें मेष राशि वालों के लिए आ, करियर की, तो अच्छा कार्ड है। कार्ड ये कार्मिक कार्ड है। कार्ड ये बता रहा है कि जो आपने अब तक पीछे मेहनत की थी, चाहे कम की थी या ज़्यादा की थी, उस हिसाब से आपको इस सप्ताह रिजल्ट मिलता दिखाई दे रहा है। अब आपके मन में ये भी आ सकता है कि सर आपने इसमें कौन सी नई बात बता दी, ये तो है कि जितनी मेहनत करेंगे पर उसका रिजल्ट इसी हफ्ते आएगा, ये तो नहीं पता था, है ना। तो आपने जितना चाहे एक साल से आप मेहनत कर रहे हो, दो साल से कर रहे हो, या तीन महीने से कर रहे हो, एक महीने से कर रहे हो, आप जिस टारगेट को लेके मेहनत कर रहे थे उसका आपको इस बार रिजल्ट मिलता दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर आपकी मेहनत अप टू मार्क थी तो आपका रिजल्ट पॉजिटिव होने के ज़्यादा चांसेस हैं। और अगर आपकी मेहनत में थोड़ी सी कमी आपने रख दी, जितने एफर्ट्स डालने चाहिए तो उतने नहीं डाले, तो शायद उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। बात करें ऐसी मेष राशि वालों के लिए <clears throat> relationship की, तो रिलेशनशिप के लिए अच्छा कार्ड है। रिलेशनशिप बता रहा है कि अगर आपका कोई लिटिगेशन चल रहा है, डाइवोर्स केस चल रहा है, तो इस सप्ताह आपका आपके फेवर में उसका जजमेंट आने की पूरी उम्मीद है। आ, दूसरा, आप आपके कहीं पर भी अगर रिलेशन बिगड़ रहे हैं जहाँ पर गलती आपकी नहीं थी, है ना, आप ये महसूस कर रहे हैं गलती आपकी नहीं थी, तो वो रिलेशन भी इस बार सेटल होते दिखाई दे रहे हैं। कुल मिला के पॉजिटिव कार्ड है रिलेशन के लिए, आपके रिलेशन इंप्रूव होते दिखाई दे रहे हैं। बात करें Aries मेष राशि वालों के लिए अगर हेल्थ की, तो उसको आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत आ रही है। आ, कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि थोड़ा सा आपको रूटीन से ब्रेक लेने की ज़रूरत है। स्ट्रेस लेवल बढ़ सकता है, एंग्जाइटी बढ़ सकती है। आ, कुछ चीज़ें ऐसी जैसे कि अभी आपका करियर की भी बात की या चाहे रिलेशनशिप की बात की, तो उसमें ऐसा नहीं है कि सब कुछ बहुत अच्छा ही होता दिखाई दे रहा है, होने की उम्मीद है, पर अगर उतना अच्छा नहीं आएगा तो क्या होगा कि आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ सकता है, जिसके कारण आपकी तबीयत बिगड़ सकती है। तो आपको कार्ड क्या सजेस्ट कर रहे हैं कि आपके साथ जो अभी घटित होगा वो आपके पास्ट कर्मास के कारण होगा, तो उसके लेके अभी चिंता करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि वो तो आपने पास्ट में कर दिया, उसी का अब आपको मिलने वाला है, whether it is good और not so good, right. अब भी आप क्या कर सकते हो कि आज से अपने पॉजिटिव एटीट्यूड शुरू कर दीजिए, पॉजिटिव थिंकिंग शुरू कर दीजिए, पॉजिटिव बिहेवियर शुरू कर दीजिए, आप दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार शुरू कर दीजिए, तो आपकी चीज़ें ठीक होने लग जाएंगी, सेहत भी अच्छी रहेगी, अदरवाइज सेहत आपकी बिगड़ती दिखाई दे रही है।
ये तो Aries मेष राशि वालों के लिए और आपके लिए लकी कलर है ग्रीन। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, ग्रीन खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, ग्रीन पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। So wish you all the best, stay healthy, stay happy. <coughs> Sorry. अब मैं अगला कार्ड Taurus यानी कि वृषभ राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 21 अप्रैल से 20 मई के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं six of swords, page of cups and seven of cups. तो बात करें वृषभ राशि वालों के लिए अगर आ, करियर की तो अच्छा कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है। अगर आप अभी पीछे पिछले सप्ताह या 10 दिन 15 दिन एक महीना किसी प्रॉब्लम से आप घिरे हुए थे, कोई प्रॉब्लम चल रही थी, आपका आउटपुट वैसा नहीं मिल रहा था, वर्क प्लेस पे आपको थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी, वो प्रॉब्लम सॉल्व होती दिखाई दे रही है। आपको प्रमोशन आपका वेटिंग लिस्ट में था, इस बार प्रमोशन आपका रिलीज होता दिखाई दे रहा है। आप चाह रहे थे कि आपको लोगों से कांटेक्ट मिले, आपका बेस बढ़े, वो भी इस सप्ताह होता दिखाई दे रहा है। तो कुल मिला के आपके ग्रोथ को लेके काफ़ी पॉजिटिव कार्ड है। बात करें Taurus वृषभ राशि वालों के लिए अगर रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप के लिए भी पॉजिटिव कार्ड है। आपका वर्क प्लेस पे अफेयर शुरू हो सकता है, आपका रोमांटिक रिलेशन शुरू हो सकता है वर्क प्लेस पे। आपका ट्रैवल भी आता दिखाई दे रहा है, ट्रैवल करते समय भी आपका अफेयर शुरू हो सकता है। कुल मिला के नए रिलेशन आपके बनते दिखाई दे रहे हैं, जिसको कि आपकी काफ़ी टाइम से आपको इंतजार थी। बात करें Taurus वृषभ राशि वालों के लिए अगर हेल्थ के तो हेल्थ को लेके थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि शायद आप काफ़ी टाइम से कोई ट्रीटमेंट कर रहे हैं जिसका कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव असर नहीं आ रहा है। कार्ड सजेस्ट कर रहे हैं कि अल्टरनेट थेरेपी पे जाइए, तभी आपको उसका फ़र्क आएगा। ये था Taurus वृषभ राशि वालों के लिए। आपके लिए लकी कलर है येलो। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, येलो खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, येलो पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। So wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Gemini यानी कि मिथुन राशि वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म 21 मई से 21 जून के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं three of cups, queen of wands and queen of swords. तो सबसे पहले बात करें मिथुन राशि वालों के लिए करियर की, तो बहुत ही बेहतरीन कार्ड आया, बहुत ही अच्छा कार्ड आया है। कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि आपको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा अचीवमेंट होती दिखाई दे रही है। जितने आप सोचते हैं आपको उससे ज़्यादा मिलती दिखाई दे रही है। मान लो आप सोच रहे थे कि आपको इस सप्ताह 100 की सेल करनी है, तो आपकी 150, 120, 130 सेल हो जाएगी। आप जो प्रमोशन चाह रहे थे कि जिसमें आपको था कि साहब आपका एक सर्टेन अमाउंट आपके पर्क्स बढ़ जाएंगे, पर्क्स उससे ज़्यादा बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। हाँ, कुल मिला के कुछ ना कुछ ऐसा होएगा, चाहे आप जॉब में हो चाहे आपके बिजनेस में हो, कोई आपको एक अच्छी बड़ी खुशखबरी मिल सकती है जिसको आप अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, कलीग्स के साथ सेलिब्रेट करना चाहेंगे।
सॉरी, बात करें Gemini मिथुन राशि वालों के लिए अगर रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप के लिए भी अच्छा कार्ड है। थोड़ा सा आपको आ, संभाल के चलने होंगे रिलेशन, आपके रिलेशन थोड़े से बिगड़े हुए दिखाई दे रहे हैं और कार्ड कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि आप अपनी मदर को या आपके कोई इस तरीके की सीनियर फीमेल जो आपके साथ हो, आपकी लाइफ में हो, आप उसको अपनी बात बताइए कि जिससे जो आपके जो बिगड़ते रिलेशन है वो आपको संभालने में मौका वो सहायता करेंगे। बात करें Gemini मिथुन राशि वालों के लिए अगर हेल्थ की, तो हेल्थ को लेके थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत है। आपका स्ट्रेस लेवल, एंग्जाइटी लेवल बढ़ता दिखाई दे रहा है, आपका वे ऑफ टॉकिंग जो है वो एग्रेसिव होता दिखाई दे रहा है, जिसके कारण आपका बीपी भी बढ़ रहा है। इन चीज़ों पे कंट्रोल करने का सिर्फ एक ही तरीका है आपका कि अपने इमोशंस पे, अपने वे ऑफ टॉकिंग पे कंट्रोल रखिए, तो आपकी सब चीज़ें ठीक रहेंगी। यह था Gemini मिथुन राशि वालों के लिए। और आपके लिए लकी कलर है वाइट। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, वाइट खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, वाइट पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। Wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Cancer यानी कि कर्क राशि वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म 22 जून से 23 जुलाई के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं five of wands, the hierophant and ace of swords. तो बात करें कर्क राशि वालों के लिए अगर करियर की, तो थोड़ा सा आपका करियर में <coughs> सॉरी करियर में वर्क प्लेस में आपका झगड़ा होता दिखाई दे रहा है। अपने कलीग्स के साथ हो सकता है, कस्टमर के साथ हो सकता है, आपके जूनियर सीनियर किसी के साथ भी होता दिखाई दे रहा है, जिसका कि असर आपके करियर के ऊपर भी आएगा, आपके आउटपुट के ऊपर भी आएगा। आपको करना क्या है कि कोई अगर आपसे झगड़ा कर रहा है, आप उसको अवॉइड करिए, आप खुद इनिशिएटिव मत लीजिए। और अवॉइड करना बहुत ही ईजी होता है, बहुत मुश्किल नहीं होता है। केवल आपको रिएक्ट नहीं करना है। जब आप रिएक्ट नहीं करेंगे तो आप उस जो संभावित टकराव है उसको आप टाल देते हैं। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए अगर रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप भी थोड़े से स्ट्रेस आपके दिखाई दे रहे हैं। आपके जो जहाँ पर इंटीमेट रिलेशन थे, जहाँ पर जिनको आप बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, वहाँ पर आपके रिलेशन थोड़े से स्ट्रेस हुए दिखाई दे रहे हैं। और कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि आप अपने किसी बड़े को उसको शेयर करें, चाहे मदर हो, फादर हो, बड़ी सिस्टर हो, कोई सीनियर कलीग भी हो सकता है, बॉस भी हो सकता है, जहाँ पर आपके अगर प्रोफेशनल रिलेशंस में पर्सनल रिलेशन बन चुके थे <coughs> सॉरी, एक्सट्रीमली सॉरी, वहाँ पर अगर आपके ऐसे रिलेशन ख़राब हो रहे हैं तो आप अपने बॉस को, अपने सीनियर्स को आ, कह सकते हैं इंटरवीन करने के लिए कि वो आपको उसका बीच का रास्ता निकालें, दोनों का पैचअप कराएं। अगर एकदम ही आपके पर्सनल रिलेशन है तो अपने मदर को, फादर को, भाभी को, बड़ी बहन को, किसी को भी आप जो कि समझदार हो, आप अपने फ्रेंड को बीच में ना डालिएगा, क्योंकि फ्रेंड एक, एक तो बायस्ड होंगे, प्लस वो उसका इंक्लिनेशन आपकी तरफ ज़्यादा होगा, वो आपके लिए ज़्यादा सोच रहे होंगे। कोई ऐसा व्यक्ति जो अनबायस्ड होकर आप लोगों का पैचअप कराए तो आपका पैचअप हो जाएगा। बात करें Cancer कर्क राशि वालों के लिए अगर हेल्थ की, तो हेल्थ को लेकर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। आप का भी इस सप्ताह थोड़ा सा स्ट्रेस बढ़ता दिखाई दे रहा है, आप एग्रेसिव होते दिखाई दे रहे हैं, आप गुस्से में आते दिखाई दे रहे हैं, जिसके कारण आपका बीपी भी बढ़ सकता है। अपने एंग्जाइटी लेवल को मेंटेन करिए, उसको थोड़ा सा कूल डाउन रखिए, जिससे कि आपकी सेहत अच्छी रहेगी। ये था Cancer कर्क राशि वालों के लिए। और आपके लिए लकी कलर है रेड। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, रेड खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं या इंटरव्यू में जा रहे हैं, रेड पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। So wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Leo यानी कि सिंह राशि वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म 24 जुलाई से 23 अगस्त के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं page of wands, the moon and knight of wands. तो बात करें सिंह राशि वालों के लिए करियर की, तो अच्छा कार्ड है। नया कुछ आप शुरू कर सकते हैं, नया जॉब शुरू हो सकता है, नया बिजनेस शुरू हो सकता है, बिजनेस ऑलरेडी कर रहे हैं उसमें कुछ नई चीज़ें ऐड कर सकते हैं। आपका ट्रैवल भी आता दिखाई दे रहा है काम के सिलसिले में। प्लस आप जो भी इस सप्ताह शुरू करेंगे उसमें आपकी ट्रेमेंडस ग्रोथ आती दिखाई दे रही है, तो काफ़ी अच्छा कार्ड है। बात करें Leo सिंह राशि वालों के लिए अगर रिलेशनशिप में, तो थोड़ा सा रिलेशंस आपके स्ट्रेस दिखाई दे रहे हैं इस सप्ताह। हो सकता है आप अपने कुछ खराब होते रिलेशन की वजह से पिछले 2-3 रातों से सोए भी ना हो। आपके मन में कुछ डर बैठा हुआ है, कार्ड सजेस्ट कर रहा है डर जो है वो बेसलेस है। आपको लगता है कि वो आपको छोड़ के ना चले जाए, है ना, तो वो बेसलेस है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। अपने मन से आप डर निकाल दीजिए, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। यस, थोड़ा सा आपको अपने इमोशंस पे कंट्रोल करने की ज़रूरत है। बात करें Leo सिंह राशि वालों के लिए अगर आ, हेल्थ की, तो जैसे कि आपका करियर में आया था, आपका ट्रैवल आता दिखाई दे रहा है, आपके हेल्थ कार्ड में भी है कि आपका ट्रैवल आता दिखाई दे रहा है, तो ट्रैवल करते समय सेहत का ख्याल रखिएगा। नॉर्थ में थोड़ा सा ठंड ज़्यादा पड़ने लग गई है, उसको ध्यान रख के आप ट्रैवल करिएगा।
यस, आपको थोड़ा सा डाइट कंट्रोल भी इस सप्ताह करते के लिए कार्ड सजेस्ट कर रहे हैं। तो ये था Leo सिंह राशि वालों के लिए। आपके लिए लकी कलर है वाइट। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, वाइट खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, वाइट पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। Wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Virgo यानी कि कन्या राशि वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म 24 अगस्त से 23 सितंबर के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं two of cups, nine of cups and seven of cups. Wow. आ, बात करें कन्या राशि वालों के लिए अगर करियर की, तो करियर के लिए आपके लिए गाइडेंस आ रहा है कि थोड़ा सा आपको कूल रहना है, कोऑपरेशन से चलना है, लोगों के साथ एडजस्ट करके चलना है। एडजस्ट करके चलने का मतलब दबना नहीं होता है आपका, उसका सिर्फ ये मतलब होता है to step into the shoes of others. दूसरों की भावनाओं को समझो, दूसरों की ज़रूरतों को समझो, उस हिसाब से आप अपने एक्शन लो, अपने डिसीजन लो। करियर में इस सप्ताह ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप अपनी बात रखिए ठीक है, पर दूसरे की बात भी ज़्यादा सुनिए। यही कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि तो जब इस तरीके से आप करेंगे तो आपका सप्ताह अच्छा जाएगा, आउटपुट बढ़ जाएगा, क्योंकि सब आप दूसरों के साथ मिलके काम कर रहे हैं। बात करें Virgo कन्या राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो यू आर ब्लेस्ड. आपको ये ब्लेसिंग्स मिली हैं भगवान की कि आपके रिलेशन बहुत अच्छे हैं। इस सप्ताह ये फीलिंग आपके अंदर भी आते दिखाई दे रही है कि आपके जो भी रिलेशन है, चाहे वो आपके लव रिलेशन है, चाहे रिलेशन फ्रेंडशिप वाले हैं, कुछ भी है, वो बड़े ही अच्छे सॉलिड और एक बहुत अच्छे लेवल पर है। You will feel thanks to God कि नहीं, आपको उन्होंने बहुत ही अच्छे रिश्तेदार, बहुत अच्छे फ्रेंड, बहुत अच्छी फियांसी, बहुत अच्छा लवर दिया है। तो उसके लिए अगर आपने अब तक thank you नहीं बोला, ऑलमाइटी को thank you बोलना ना भूलिएगा। <clears throat> बात करें Virgo कन्या राशि वालों के लिए अगर हेल्थ की, तो बहुत ही अच्छा पॉजिटिव कार्ड है। कहीं पर कोई नेगेटिव इशू हेल्थ में आता नहीं, नहीं दिखाई दे रहा है, पर यह एक दो चीज़ें हैं कि आपकी सप्ताह आउटिंग हो सकती है, दावत आप कर सकते हैं, कहीं पर पार्टी हो सकती है, उसमें आपको खाने का थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। ये था Virgo का राशि वालों के लिए। और आपके लिए इस सप्ताह का लकी कलर है येलो। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, येलो खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, येलो पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। Wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Libra यानी कि तुला राशि वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म 24 सितंबर से 22 अक्टूबर के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं eight of pentacles, two of wands and five of pentacles. बात करें Libra राशि वालों के लिए करियर की, तो करियर के लिए आपका कार्ड कह रहा है कि भाई ये एक सही समय आया है जब आप अपने स्किल पे काम कर सकते हैं। देखिए, जहाँ पर भी हम काम करते हैं, हम चाहे प्रोफेशनल या सेल्फ एम्प्लॉयड हो या कहीं पर जॉब कर रहे हो, हमारा स्किल बहुत बड़ा रोल अदा करता है। कई बार तो ऑटोनोमस जॉब होता है कि जैसे कर दिया सालों साल वैसा ही करें, वहाँ पर स्किल की कोई ज़रूरत नहीं है, केवल आप एक मशीन के तरीके से काम करें। पर जहाँ पर आपका स्किल डायरेक्टली यूज़ होता है, वहाँ पर ज़रूरी होता है कि आप अपने को अपडेटेड रखें। आपके लिए कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि इस सप्ताह जो भी पॉसिबल हो, आपका जो भी फील्ड हो, उस फील्ड के संबंधित कुछ भी नॉलेज आप एक्वायर करें। आप किसी का कोई सेमिनार अटेंड कर सकते हैं, वर्कशॉप अटेंड कर सकते हैं, कोई ट्रेनिंग अटेंड कर सकते हैं, है ना। अगर ऐसे कोई भी आपको मौका नहीं मिल पा रहा है तो यूट्यूब पे उससे रिलेटेड कुछ वीडियो देखिए, बुक्स पढ़िए, कुछ ना कुछ ऐसा करिए कि जिससे कि आपकी वो स्किल सेट बढ़े। बात करें Libra तुला राशि वालों के लिए अगर रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप भी अच्छा कार्ड है। नए रिलेशन बनते दिखाई दे रहे हैं सप्ताह, और जो आपके नए रिलेशन बनेंगे उनके साथ आप घूमने भी जा सकते हो, आप आउटिंग पे भी जा सकते हो, लॉन्ग ड्राइव पे भी जा सकते हो। बात करें Libra तुला राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ को लेके बहुत ही सजग रहने की ज़रूरत है, क्योंकि कार्ड आपको वार्न कर रहा है कि इस सप्ताह आपकी सेहत बिगड़ सकती है। तो ना तो बाहर का ज़्यादा खाना खाइए, ना ज़्यादा मतलब एक्सेसिव वर्क भी आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। टाइम से खाइए, टाइम से सोइए, पूरी नींद लीजिए, है ना। आ, जो आपके ओटीटी वगैरह हैं उनको थोड़ा सा उपयोग कम करिए, जिससे कि आपका स्ट्रेस लेवल कम हो जाएगा। आ, वो चीज़ें हमारे ऊपर बहुत नेगेटिव असर डालती हैं, कई बार हमें पता नहीं चलता है, पर एक बार कोई भी सीरीज़ आप देख लेते हैं तो उसको बार बार देखते रहते हैं, उसके दिमाग में चलता रहता है। बार बार देखने का मतलब दिमाग में चलता रहता है, तो आप स्टेबल नहीं रह पाते हो। इन चीज़ों से थोड़ा दूर होइए, आपकी सेहत बिगड़ती दिखाई दे रही है। आ, आप हो सकता है जॉगिंग, वॉकिंग ये भी सब आपने बंद किया हुआ हो, फॉर सम ऑफ the reason, उसको शुरू करें। आने वाले समय में आपकी हेल्थ ज़्यादा बिगड़ सकती है। यह था Libra तुला राशि वालों के लिए। आपके लिए लकी कलर है ब्लू। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, ब्लू खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, ब्लू पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Scorpio यानी कि वृश्चिक राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म तेईस अक्टूबर से बाईस नवंबर के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं strength, ace of pentacles, ace of wands. बात करें अगर Scorpio वृश्चिक राशि वालों के लिए अगर करियर की, तो करियर के लिए आपके लिए बहुत क्लियर गाइडेंस है कि जो आपका एक आ, आप बहुत अच्छा व्यवहार करते हो लोगों के साथ, बहुत शांत भी रहते हो। इस सप्ताह बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपकी उस स्ट्रेंथ की, जो आप लोगों को हैंडल कर लेते हो, लोगों को अच्छे से समझा लेते हो, उसकी आपको इस सप्ताह बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है, क्योंकि वर्क प्लेस पे डायरेक्टली हो सकता है आपसे ना हो, पर दूसरे लोगों के आपस में मन मुटाव हो सकता है, प्रॉब्लम आ सकती है, ईगो क्लैश हो सकते हैं। आप बहुत अच्छा रोल अदा कर सकते हैं उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने में। This is plus for you. Work place तभी अच्छा, आपको क्यों ज़रूरत पड़ रही है, आप क्यों करो अगर दो जनों को आ रहा है, क्योंकि जब वर्क प्लेस का एटमॉस्फेयर अच्छा होगा तब भी आप सब जने अच्छे से काम कर पाओगे और अच्छा आउटपुट आ पाएगा। बात करें Scorpio वृश्चिक राशि वालों के लिए अगर रिलेशनशिप की, तो बहुत ही अच्छा कार्ड आया। आपके नए रिलेशन बनते दिखाई दे रहे हैं, रोमांटिक रिलेशन, लव रिलेशन आपके बन सकते हैं। और ये हो सकता है कि आपको कोई अच्छा पार्टनर भी मिले, क्योंकि आपका मॉनेटरी गेन भी होता दिखाई दे रहा है। बात करें Scorpio वृश्चिक राशि वालों के लिए <coughs> सॉरी हेल्थ की, तो हेल्थ को थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। आ, आपको तुरंत एक्शन लेने की ज़रूरत आती दिखाई दे रही है। हेल्थ में थोड़ा सा शायद तबीयत नाशाज चल रही है आपकी, जिसको कि आप इग्नोर कर रहे हैं। कार्ड सजेस्ट कर रहा है आपको हेल्थ को इग्नोर नहीं करना, उसको टेक केयर करिए, अदरवाइज आने वाले समय में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। आ, ये था Scorpio वृश्चिक राशि वालों के लिए। आपके लिए लकी कलर है ग्रीन। आप कुछ नया खरीद रहे हैं तो आप ग्रीन खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, ग्रीन पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। So wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Saggittarius यानी कि धनु राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म तेईस नवंबर से बाईस दिसंबर के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं the emperor, the lover and four of wands. बात करें Saggittarius धनु राशि वालों के लिए अगर करियर की, तो बहुत ही बेहतरीन कार्ड आया है। इस सप्ताह कोई ना कोई एक सीनियर व्यक्ति, कोई आपके फील्ड का, आपके पापा, आपके दादाजी, आपके बॉस किसी न किसी रूप में आपकी सहायता करेंगे। आपके बिजनेस का कोई बड़ा व्यक्ति, कोई गवर्नमेंट सीनियर ऑफिशियल्स, वो आपको सहायता कर सकते हैं। जहाँ पर अगर आप स्टक हो रहे हैं वो वहाँ से आपको निकालने में सहायता करेंगे। कहीं पर चीज़ें आपकी रुक रही हैं वो उन लोगों की सहायता से चीज़ों से आप बाहर आ जाओगे। प्लस आपकी नई सक्सेस स्टोरी भी शुरू हो सकती है इस तरीके से किसी बड़े व्यक्ति के साथ के साथ। आ, बात करें अगर धनु राशि वालों के लिए करियर रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप का कार्ड भी कह रहा है आपका करियर तो अच्छा जा रहा है, रिलेशन बनाए रखना आपके हाथ में है। लोगों से जितना प्यार से व्यवहार करोगे वो भी वैसे रिस्पॉन्ड करेंगे, क्योंकि हर कोई अच्छा व्यवहार चाहता है। दूसरा कार्ड सजेस्ट कर रहा है आपको कि आपको अपने रिलेशन में ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा मेंटेन करने की ज़रूरत है। जो भी अभी आपके नए रिलेशन बने हैं उसमें आप कुछ छुपाइए नहीं। अगर पुराने भी हैं, कुछ चीज़ें आपने छुपाई हुई हैं, आप शेयर कर दीजिए, तरीके से शेयर कर दीजिए, क्योंकि अच्छे रिलेशंस की नींव जो है झूठ के झूठ की नींव पे रिलेशन नहीं बनते हैं। तो उसको आप ध्यान रखिए कि आप कोई भी ऐसी झूठ बोल के अपने रिलेशन ना बढ़ाएं। बात करें धनु राशि वालों के लिए अगर हेल्थ की, तो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है और उनके लिए ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव कार्ड है जो अभी तक बीमार चल रहे थे। इस सप्ताह वो हॉस्पिटल में अगर एडमिट थे, वहाँ से घर आते दिखाई दे रहे हैं। अगर घर पे उनका ट्रीटमेंट चल रहा था तो वो ऑफिस जाना शुरू कर सकते हैं, अपने काम पे जाना शुरू कर सकते हैं। सेहत को लेकर कहीं कोई इस सप्ताह चिंता की बात नहीं है, पर यस, जो लोग अभी बीमारी से उठ रहे हैं वो खान पीन का, एक्सरसाइज का ज़्यादा ध्यान रखेंगे, जिससे चीज़ें रीअकर ना हो जाए। ये था धनु राशि यानी कि Saggittarius राशि वालों के लिए। और आपके लिए लकी कलर है ब्लू। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, ब्लू खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, ब्लू पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। Wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म तेईस दिसंबर से बीस जनवरी के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं Eight of Wands, Knight of Swords and Page of Pentacles. बात करें कैप्रिकॉन मकर राशि वालों के लिए करियर की, तो आपका ट्रांसफ़र होता दिखाई दे रहा है इस सप्ताह। आप एक शहर से दूसरे शहर जा सकते हैं और अगर आपका ट्रांसफ़र नहीं हो रहा तो कम से कम ट्रैवल तो आएगा। किसी ना किसी रूप में आपका जो स्टेशन है आप उसको छोड़ोगे, चाहे आपका ट्रांसफ़र हो रहा हो, चाहे टेम्परेरी काम के सिलसिले में, ट्रेनिंग के सिलसिले में आपको बाहर जाना पड़ रहा हो। दूसरा आप ये भी है कि शायद आपके पास ऐसी स्थिति आती आ सकती है सप्ताह कि जिसमें आपको क्विक डिसीजन लेने की ज़रूरत पड़े। जैसे कि आपको आपका डिपार्टमेंट कह सकता है कि या तो आप प्रमोशन ले लो, या प्रमोशन ले रहे हो तो आपको ट्रांसफ़र साथ में लेना होगा, आप अगर यहीं रुकते हो तो आपको प्रमोशन फॉर को करना होगा। इस तरीके से कोई भी स्थिति आपके सामने आ सकती है जिसके लिए आपको इमीडिएट डिसीजन लेना होगा। और जस्ट आप अपने इंट्यूशन पे बिलीव करिए, जो आपको इंट्यूशन कहेगा वो आपके लिए सही होगा। Just go ahead. बात करें कैप्रिकॉन मकर राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो थोड़ा सा आपको अपनी स्पीड कम करने की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो रहे हैं आप अपने रिलेशन को मैच्योर करने में, दोस्ती ज़्यादा बढ़ाने में थोड़ा सा ब्रेक लगाइए, क्योंकि आप या एग्रेसिवनेस आपके रिलेशन हमेशा के लिए स्पॉइल कर सकता है। तो just control your emotions and speed. बात करें कैप्रिकॉन मकर राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ को लेके आपका जैसे करियर में निकला था आपका ट्रांसफ़र या मूवमेंट आता दिखाई दे रहा है, आपका हेल्थ का कार्ड भी बोल रहा है आपका मूवमेंट आता दिखाई दे रहा है, प्लस कुछ नई आपकी कोई बीमारी भी आपकी जनरेट हो सकती है। नॉर्थ साइड में सर्दी ज़्यादा पड़ रही है, सर्दी का प्रकोप हो सकता है। बाकी भी खान पीन का ध्यान रखिए जिससे कि आपको आंतों से संबंधित, पेट से संबंधित कोई बीमारी ना हो जिसकी कि अंदेशा आ रहा है। ये था कैप्रिकॉन मकर राशि वालों के लिए। और आपके लिए लकी कलर है येलो, यानी कि पीला। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, येलो खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, येलो पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। So wish you all the best, stay healthy, stay happy.
अब मैं अगला कार्ड एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 21 जनवरी से 19 फरवरी के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं Death, Knight of Pentacles and Seven of Wands. तो बात करें अगर कुंभ राशि वालों के लिए करियर की, तो करियर का इस आपका एक फेज समाप्त होता दिखाई दे रहा है। फेज समाप्त होने का मतलब क्या है कि अगर आप जॉब कर रहे हैं तो जॉब छूट सकती है, जॉब आपकी छूटी हुई है तो नई जॉब लग सकती है, ठीक है। आप अभी एक कैडर में थे, आपको दूसरा कैडर मिल सकता है, तो वो कैडर आपका समाप्त हो सकता है। आप एक जगह पर कई सालों से थे, आपका ट्रांसफ़र हो गया, पूरी चीज़ें बदल गई, आपका नया फेस, नई जर्नी, नई लाइफ वहाँ पर शुरू हो जाती है। तो कुछ ना कुछ आपके लाइफ में कुछ बड़ा ऐसा होने की अंदेशा आ रहा है जिससे कि आपकी कई चीज़ें लाइफ की प्रभावित हो जाएंगी, चेंज हो जाएंगी। बात करें कुंभ राशि वालों के लिए अगर रिलेशनशिप की, तो अच्छा कार्ड है, आपका ट्रैवल आता दिखाई दे रहा है रिलेशनशिप को लेके, यानी कि अगर आपका लड़की या लड़का देखने का प्रोसेस चल रहा है, मैरिज प्रपोजल चल रहे हैं, तो मैरिज प्रपोजल के लिए आप बाहर भी जा सकते हैं, इसकी ज़्यादा संभावना है। और अगर आप जाते हैं तो उसका डन होने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। बात करें एक्वेरियस कुंभ राशि वालों के लिए अगर हेल्थ की, तो हेल्थ को लेके भी सजग रहने की ज़रूरत है आपको। आ, करियर में भी और इसमें भी आया कि आपका ट्रैवल आ सकता है, ट्रांसफ़र हो सकता है, आ, और हेल्थ में भी आ रहा है कि आपका यस ऐसे होने की पॉसिबिलिटी है। तो आपको खान पीन का ध्यान रखना है, एक्सरसाइज रेगुलर करते रहना है, आ, जो भी कर सकते हो करना है। प्लस सबसे ज़्यादा नॉर्थ के साइड के हैं तो आपको सेहत का ख्याल इसलिए रखना है, या सर्दी ज़्यादा पड़ने लग गई है। तो ये था एक्वेरियस कुंभ राशि वालों के लिए। और आपके लिए लकी कलर है ब्लू। आप कुछ नया खरीद रहे हैं, ब्लू खरीद सकते हैं। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, ब्लू पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। Wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला और आज का आखिरी कार्ड पाइसिस मीन राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 20 फरवरी से 20 मार्च के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं King of Pentacles, Knight of Cups and the High Priestess. बात करें <coughs> सॉरी, एक्सट्रीमली सॉरी, बात करें पाइसिस मीन राशि वालों के लिए अगर करियर की, तो बहुत ही अच्छा कार्ड है। आ, आपको कुछ बड़े ऑर्डर्स इस सप्ताह मिल सकते हैं, कोई बड़ा जॉब का ऑफर मिल सकता है। आप ऑलरेडी जॉब में हैं तो आपका बहुत अच्छा जंप हो सकता है उसमें। आपका अपना बिजनेस है तो कोई बहुत ही बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। वैसे भी अभी फेस्टिवल सीजन चल रहा है, हर कंपनी, हर दुकानदार, हर शोरूम वाला चाह रहा है कि उसके फुटफॉल बढ़े, क्लाइंट उसका ज़्यादा, क्लाइंटल उसका ज़्यादा बढ़े। आपके साथ पूरा का पूरा होता दिखाई दे रहा है और आपको उसका परिणाम भी मिलेगा। मॉनेटरी गेन काफ़ी होगा आपका इस सप्ताह। तो अगर बात करें कि आप ऐसा कुछ काम करते हैं, ऐसी चीज़ों में डील करते हैं जिसका आने वाले फेस्टिवल्स से डायरेक्ट रिलेशन है, तो उसके लिए आपको खुश हो जाना चाहिए कि आपकी काफ़ी अच्छा आ रहा है। बात करें अगर पाइसिस मीन राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो आपका रिलेशनशिप में थोड़ी सी आ, क्या कह सकते हैं, इमोशनल डिस्टर्बेंस आती दिखाई दे रही है। आप इमोशनल डिस्टर्ब हो सकते हो। आपको हो सकता है कि जिसको आप प्यार करते हो वो आपको आ, उस हिसाब से आपसे व्यवहार ना करे, जिसको आप बहुत ज़्यादा चाहते हो वो थोड़ा सा उसका व्यवहार आपके प्रति रूखा हो जाए, कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है जिससे कि थोड़ा सा आप इमोशनली डिस्टर्ब हो जाएंगे रिलेशनशिप को लेके। ये सप्ताह निकल जाने दीजिए, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। बात करें पाइसिस मीन राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ को लेके भी थोड़ा सा इस सप्ताह आपको ध्यान देने की ज़रूरत आ रही है। आ, करियर में जहाँ बहुत अच्छा है, रिलेशनशिप और हेल्थ को लेके थोड़ा सा आपको सजग रहने की ज़रूरत है। आ, करियर का वो सॉरी हेल्थ का कार्ड आपको बता रहा है कि कहीं ना कहीं आप इमोशनल डिस्टर्ब होते दिखाई दे रहे हो। आ, कोई आपका अपना सगा बहुत नज़दीकी आपके साथ ऐसा कर सकता है जिससे आप डिस्टर्ब हो। प्लस एक चीज़ और भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप हो सकता है किसी से नए रिलेशन बना रहे हो, वो लव रिलेशन हो सकते हैं, रोमांटिक रिलेशन हो सकते हैं, आपके मैरिज प्रपोजल चल रहे हो सकता है। उसके लिए आपको ध्यान रखना है कि जब तक आपके रिलेशन मैच्योर ना हो जाए, बात पक्की ना हो जाए, तब तक आप किसी को ना बताइएगा। ये था पाइसिस मीन राशि वालों के लिए। आपके लिए लकी कलर है रेड। आप कुछ नया खरीद रहे हैं तो रेड खरीदिए। कहीं पर इंपॉर्टेंट मीटिंग में जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा रहे हैं, रेड पहन के जाएंगे, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। Wish you all the best. तो ये था साथियों इस सप्ताह 6 नवंबर से 12 नवंबर के लिए। 12 नवंबर को दीपावली भी पड़ रही है। आप सबको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। लक्ष्मी माँ आप सबके घर में वास करे, आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहे। Wish you very happy Deepavali.